Hello guys, welcome to my YouTube channel inspiring trending Gyan. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में जीमेल आईडी की profile picture को कैसे चेंज कर सकते हैं। या दोस्तों, आप अपने फ़ोन में जीमेल अकाउंट पर किसी की भी picture लगाना चाहते हैं, आप अपने भी picture को यहां पर चेंज करना चाहते हैं या सेट करना चाहते हैं, तो दोस्तों वो आप कैसे कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको यहां पर देखने को मिल जाती है जीमेल का एक ऑप्शन, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप कर देना है जीमेल। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर जीमेल को टाइप करेंगे। जीमेल को टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये आइकन देखने को मिल जाता है मेल वाला, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। दोस्तों आपको यहाँ पर ऊपर की साइड कॉर्नर में आपको यहाँ पर आपकी profile picture देखने को मिल जाती है। अगर दोस्तों आपने profile picture को यहाँ पर सेट नहीं किया है तो देखने को नहीं मिलेगी, बस आपको यहाँ पर गोल एक आइकन देखने को मिल जाता है, आप उस पर टैप कर दीजिए। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों आपने जितनी भी जीमेल यहाँ पर बना रखी हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। आप इनमें से किसी अन्य जीमेल को भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा पर्सनल इन्फो, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है बेसिक इन्फॉर्मेशन, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है profile picture, आप इस पर टैप करेंगे। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है, थोड़ा आपको यहाँ पर इंतज़ार कर लेना है। आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा चेंज, आप इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन की गैलरी में आ जाते हैं। आप तो डिवाइस photos पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ब्राउज और टेक photo, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर करंट में भी किसी का भी photo खींचकर लगा सकते हैं, आप अपना भी photo खींचकर यहाँ पर लगा सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर कैमरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका photo यहाँ पर तुरंत आ जाएगा, तुरंत अपना photo तुरंत ही खींचकर लगा सकते हैं। अगर दोस्तों आपने पहले से ही किसी भी photo को यहाँ पर सेट कर रखा है, किसी भी photo को आपने यहाँ पर खींच कर रखा है, आप उसको सेट करना चाहते हैं तो फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन की गैलरी में आ जाते हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर गैलरी पर क्लिक करेंगे और दोस्तों आपने जिस भी फोल्डर में अपना photo रखा है आप उस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है अपलोडिंग photo. ये photo जो है वो अपलोड हो रहा है। अब थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा, आप इसको यहाँ से अपने हिसाब से क्रॉप कर सकते हैं। जितना भी क्रॉप करना चाहते हैं आप उसको यहाँ से करेंगे। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेव एज profile picture, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो photo है वो आपके profile picture पर सेट हो जाता है। सेट होने के बाद दोस्तों आप यहाँ से बैक आ जाइए। इस प्रकार से दोस्तों आप स्टेप बाय स्टेप बैक आएंगे तो आपको यहाँ पर ऊपर की साइड आपको अपने profile picture का देखने को मिल जाता है। ये देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका profile picture यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आप भी इसी प्रकार से किसी भी फ़ोन में अपनी जीमेल आईडी पर profile picture को चेंज कर सकते हैं। profile picture को आप भी यहाँ पर लगा सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पर इसी प्रकार की वीडियो आपके लिए हमेशा लाता रहता हूँ।